Hello friends, welcome to AC Tech. मैं shailendra singh shekhawat AC Tech के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम देखने वाले हैं एयर कंडीशनिंग या रेफ्रिजरेशन वाले इक्विपमेंट्स में, ओके, अगर कंप्रेसर चलता है और कुछ देर बाद में कूलिंग होने के कुछ देर बाद में कूलिंग बंद हो जाती है तो इसके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप हम देखने वाले हैं। टोटल 11 पॉइंट्स है। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर और देखते हैं कि क्या वो 11 पॉइंट्स है जो आपको चेक करने हैं। और अगर इसके अलावा भी आपके पास कुछ पॉइंट्स हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम नेक्स्ट वीडियो में आपके नाम के साथ आपका पॉइंट भी रीड आउट करेंगे। तो सबसे पहला और सबसे कॉमन पॉइंट है, सबसे पहले आपको देखना है कि एसी में एरर कोड कोई आता है क्या, थोड़ी देर चल रही है और फिर अगर एरर कोड कुछ आ रहा है तो वो क्यों आ रहा है। ओके, अगर एरर कोड आ रहा है तो वो एरर कोड किस चीज़ का है। अगर आपको एरर कोड देखना है तो हमारी एप्लीकेशन है ऑल एसी एरर कोड, उसके अंदर काफ़ी सारे एरर कोड दिए हुए हैं। लगभग हमने 102 कंपनीज के एरर कोड्स इस ऐप में अपडेट किए हुए हैं, तो वो आप जाके देख सकते हैं। तो ये जो पहली प्रॉब्लम है ये आप वहां से सॉल्व कर सकते हैं एरर कोड वाली। इसके बाद है point number two. Point number two है आपको इंडोर कॉइल और फिल्टर्स की कंडीशन चेक करनी है। अगर आपके फिल्टर और या तो कॉइल चोक है या ब्लोअर चोक है तो इससे क्या होगा कि आपकी जो इवोपरेशन नहीं होगा, इससे आइस आना स्टार्ट हो जाएगी इवोपरेटर कॉइल पे, और जो सेंसर है वो आपका पीसीबी के थ्रू आपके कंप्रेसर को बंद कर देगा। तो आपको इंडोर कॉइल और इंडोर ब्लोअर ये सब चीज़ें चेक करनी है कि इवोपरेशन तो आपका कोई इशू की वजह से रुक नहीं रहा है यूनिट में, या सक्शन या डिस्चार्ज लाइन के थ्रू वहाँ पे आइस तो नहीं आ रही है, ये भी आपको चेक करना है। पॉइंट नंबर थ्री है आउटडोर कॉइल की कंडीशन चेक करना है। आउटडोर कॉइल की कंडीशन इसीलिए चेक करना है, अगर आप एसी चालू करते हैं थोड़ी देर एसी चलता है, ओके, क्योंकि अगर उसका जो कंडेंसर है वो ब्लॉक होगा तो इसकी वजह से कंडेंसेशन प्रॉपर नहीं हो पाएगी। कंडेंसेशन नहीं होने के कारण क्या होगा, ओवरऑल सिस्टम का प्रेशर बढ़ेगा। प्रेशर बढ़ने की वजह से कंप्रेसर थोड़ी देर बाद में वो ट्रिप हो जाएगा और आपको जो कूलिंग है वो बंद हो जाएगी। तो आपको ये चीज़ चेक करनी है कंडेंसर की कंडीशन। और ये ज़्यादातर पॉसिबिलिटी विंडो एसीज में ज़्यादा आती है ये, क्योंकि कंडेंसर उसमें कैसा होता है, छोटा कंडेंसर होता है और वो जो एरिया है बहुत जल्दी चोक हो जाता है। तो आपको विंडो एसी अगर है तो उसे पूरा बाहर निकाल के आपको देखना है कि पीछे कंडेंसर इसका चोक तो नहीं है। अगर स्प्लिट एसी है तो आप इजीली बाहर से ही देख सकते हैं। पॉइंट नंबर फोर है वोल्टेज चेक करें, ओके, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि वोल्टेज कम होने की वजह से, तो आपको पता होगा जो ओम्स लॉ है इसमें ये बताया हुआ है कि अगर वोल्टेज कम होता है तो आपका एम्पियर बढ़ेगा। ओके, एम्पियर बढ़ने से क्या होगा, जो कंप्रेसर है वो गर्म होगा और कंप्रेसर गर्म होने की वजह से जो जो कंप्रेसर के अंदर इंटरनल ओवरलोड प्रोटेक्टर दिया हुआ है वो क्या करेगा कि जो कंप्रेसर की कॉमन वाइंडिंग है उसे ओपन कर देगा और आपका कंप्रेसर बंद हो जाएगा। इस कारणवश भी जो कूलिंग है वो बंद हो जाएगी कुछ देर बाद में। पॉइंट नंबर पाँच है चेक रेफ्रिजरेंट प्रेशर।
क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर रेफ्रिजरेंट का प्रेशर भी कम होगा तो क्या होता है, हमारा एक्सपांशन वॉल के बाद में, यानी जो हमारी कैपिलरी है एसी या फ्रिज के केस में एक्सपांशन वॉल के बाद में क्या होगा, वहाँ पे आइस आने लग जाएगी। वहाँ पे आइस आने की वजह से क्या होगा, जो सिस्टम है इसे पता चल जाएगा कि सिस्टम में जो है रेफ्रिजरेंट कम है, हमें कंप्रेसर बंद करना चाहिए। और सेंसर क्या करेगा वो, कॉइल सेंसर हमारे पीसीबी को कमांड देगा कि रेफ्रिजरेंट कम है, आप कंप्रेसर बंद कर दीजिए और वो कंप्रेसर बंद हो जाएगा। तो इस केस में आपको क्या चेक करना है, जो रेफ्रिजरेंट का प्रेशर है वो बराबर है या नहीं सिस्टम में, अकॉर्डिंग टू जो नॉर्मल जो उसके अंदर प्रेशर होना चाहिए, अलग अलग रेफ्रिजरेंट के हिसाब से जो प्रेशर होना चाहिए वो उसके अंदर है या नहीं है। पॉइंट नंबर सिक्स है, अगर जो हमारा कॉइल सेंसर है ये ख़राब हो जाएगा तो ये अगर आइस नहीं भी आती है तो भी आगे कमांड दे देगा कि भाई आइस आई है और आप पीसीबी के थ्रू कंप्रेसर बंद कर दीजिए। तो अगर आपको, आप चेक कीजिए प्रेशर बराबर है, इवोपरेशन में कुछ इश्यू नहीं है, तो आपको क्या चेक करना है, उसका कॉइल सेंसर चेक करना है। क्योंकि काफ़ी सारे एसीज में कॉइल सेंसर का एरर नहीं आता है, डायरेक्ट आपका जो कंप्रेसर है वो बंद हो जाता है, आउटडोर पूरी तरीके से बंद हो जाता है, आउटडोर का जो सप्लाई है वो पीसीबी के थ्रू कट जाता है। पॉइंट नंबर सेवन है, आपको जो कंप्रेसर का करंट है उसे मॉनिटर करना है। ओके, एम्पियर मीटर के जरिए आप जो कंप्रेसर का करंट है उसे मॉनिटर कीजिए। और ये मॉनिटरिंग कितने देर करनी है आपको, कम से कम 20 से 25 मिनट करनी होगी, क्योंकि क्या होता है धीरे धीरे कंप्रेसर जैसे ही चालू होता है, एक उसका सेवन एम्पियर होगा स्टार्टिंग में, या फोर एम्पियर होगा, फाइव एम्पियर होगा। अगर डेढ़ एक टन का होगा तो फोर से फाइव एम्पियर के बीच में होगा, तो वो क्या होगा धीरे धीरे एम्पियर बढ़ेगा। यानी अगर आपका चार एम्पियर है तो थोड़े टाइम में दो तीन मिनट बाद में 4.2 होगा, 4.3, 4.4, इस तरह से वो एम्पियर बढ़ते जाएगा। तो ये भी आपको चेक करना है, अगर उस तरीके से एम्पियर बढ़ रहा है तो आपको कंप्रेसर में कुछ इश्यू है या तो और भी कुछ इश्यू हो सकते हैं, वो चीज़ चेक करनी है। पॉइंट नंबर एट है, आपको जो सिस्टम है इसके अंदर के सारे कैपेसिटर्स चेक करने हैं। सारे कैपेसिटर्स यानी अगर आपकी एसी है तो इसके अंदर कौन सा कैपेसिटर आएगा, आपका फैन मोटर का, इंडोर का, आउटडोर का फैन मोटर का और कंप्रेसर का। अगर आपकी रेफ्रिजरेटर है तो आपका कंप्रेसर का जो कैपेसिटर है वो आएगा। और अगर आपका जो डीप फ्रीजर वगैरह मशीन है तो उसके अंदर स्टार्टिंग और रनिंग कैपेसिटर्स होते हैं कंप्रेसर के लिए, तो वो भी आपको चेक करने हैं। और कंडेंसर फैन के लिए भी डीप फ्रीजर में आपको पता है एक फैन होता है, उसका भी कैपेसिटर होता है, तो ये भी चेक करना है। क्योंकि अगर क्या होगा कि कैपेसिटर वीक होने की वजह से अगर फैन का कैपेसिटर वीक होता है कंडेंसर फैन का, तो क्या करेगा वो आगे जाके जो कूलिंग है वो नहीं कर पाएगा। वो कूलिंग नहीं होगी तो क्या होगा, ओवरऑल सिस्टम का प्रेशर बढ़ेगा और हमारा compressor after all trip हो जाएगा। इसके बाद आपको कंप्रेसर का क्यों चेक करना है, क्योंकि कंप्रेसर का अगर आपको कैपेसिटर नहीं चल रहा है बराबर से या वैल्यू उसकी डाउन हो गई है, तो इससे क्या होगा कि कंप्रेसर का जो एम्पियर है वो बढ़ेगा और टेम्परेचर बढ़ेगा और वो ओपन कर देगा उसकी जो कॉमन वाइंडिंग है उससे, ओवरलोड प्रोटेक्टर।
तो आपको जितने भी कैपेसिटर्स हैं सिस्टम के अंदर वो सारे चेक करने हैं। तो आप ज़्यादातर हो सके तो कंप्रेसर और कंडेंसर के से स्टार्ट कीजिए, नॉर्मली उनमें ही प्रॉब्लम ज़्यादा मिलती है। पॉइंट नंबर नाइन है कि जो कंप्रेसर है, ओके, उसके टर्मिनल्स होते हैं, इसके अंदर हाई करंट पास होने के थ्रू क्या होता है, लूज कनेक्शंस की वजह से या हॉट होने की वजह से, गर्म ठंडा होने की वजह से इसके जो टर्मिनल्स है वो जल जाते हैं। जो पूरे तरीके से कंप्रेसर है इसके अंदर पूरी तरीके से करंट पास नहीं हो पाता, तो इसकी वजह से क्या होता है, वहाँ पे लूज कनेक्शन हो जाता है। तो लूज कनेक्शन को आपको चेक करना है कि कंप्रेसर टर्मिनल्स के ऊपर कुछ लूज कनेक्शन तो नहीं है, क्योंकि अगर लूज कनेक्शन होगा तो भी उसका एम्पियर बढ़ेगा और एम्पियर बढ़ने की वजह से वो हाई टेम्परेचर होने के बाद वो थोड़ी देर बाद में कंप्रेसर ट्रिप हो जाएगा और स्टार्टिंग में तो कूलिंग आएगी सिस्टम में, लेकिन बाद में कूलिंग बंद हो जाएगी। तो आपको ये लूज कनेक्शन भी चेक करना है और आपको सिस्टम का पूरा लूज कनेक्शन चेक करना है। अगर थ्री पिन टॉप में भी लूज कनेक्शन है तो ये भी इश्यू हो सकता है, या हमारा जो रिले है उसके अंदर आप देख सकते हैं ड्राई शोल्डर हो जाता है कई बार, पीसीबी का रिले है उसके अंदर ड्राई शोल्डर होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। पॉइंट नंबर टेन है कि कंप्रेसर कुछ देर बाद में बंद हो जाता है आपका, ओके। तो ये प्रॉब्लम कंप्रेसर रिलेटेड है, क्योंकि कैसा है, अगर कंप्रेसर चल रहा है आपका, कुछ देर चलने के बाद में उसमें क्या है, ऑयल होता है अंदर, ऑयल क्या करता है, कंप्रेसर के जो मूविंग पार्ट है उनमें फ्रिक्शन कम करने की कोशिश करता है। लेकिन अगर किसी वजह से जो कंप्रेसर का ऑयल है वो सिस्टम में चला जाता है, ओके, उसकी रीड्स खराब होने की वजह से, तो इसमें क्या होगा, आपका जो कंप्रेसर के अंदर ऑयल नहीं होगा और जो फ्रिक्शन हो रहा है उसे वो कम नहीं कर पाएगा। तो इससे क्या होगा, कंप्रेसर थोड़ी देर चलेगा, कूलिंग करेगा, लेकिन थोड़ी देर बाद में 10 मिनट या 5 मिनट कितने भी टाइम हो सकता है वो, उसके बाद में क्या होगा, कंप्रेसर जाम हो जाएगा और हाई एम्पियर लेके ट्रिप हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं हॉट एंड जाम, यानी कंप्रेसर गर्म होता है और उसके बाद जाम होता है और फिर आप उसको ठंडा कीजिए वापस, वो थोड़ी देर बाद में वापस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये भी केस हो सकता है। तो आपको ये भी चेक करना है कि कंप्रेसर स्टार्टिंग में अगर चल रहा है तो उसका टेम्परेचर अगर बढ़ रहा है तो उसमें हॉट एंड जाम के भी केस हो सकते हैं। तो हॉट एंड जाम में आपको कैपेसिटर पहले चेक करना है, उसके बाद में आपको ये हॉट एंड जाम के रिजल्ट के ऊपर जाना है। तो पॉइंट नंबर इलेवन और हमारा लास्ट पॉइंट है, अगर आपने सिस्टम में रिसेंटली या किसी और मैकेनिक ने रिसेंटली सिस्टम में रेफ्रिजरेंट चार्ज किया है तो ये हो सकता है। क्या होता है कई बार है ना, रेफ्रिजरेंट चार्ज करने के बाद क्या होता है, आप अगर प्रॉपर तरीके से वैक्यूमिंग नहीं किया है या फ्लशिंग किया है सिस्टम में तो एक्सपांशन वॉल पे आइस आ जाती है। तो आइस आने की वजह से क्या होगा, जो हमारा रेफ्रिजरेंट है वो डिस्चार्ज साइड में बढ़ जाएगा। डिस्चार्ज साइड में रेफ्रिजरेंट बढ़ने की वजह से क्या होगा, जो कंप्रेसर है वो ओवरलोड होकर ट्रिप हो जाएगा कुछ देर बाद में। तो ये केस काफ़ी समय आता है, रेफ्रिजरेटर में ज़्यादा आता है ये केस, एसी में क्योंकि टेम्परेचर कम नहीं होता इसी वजह से ये प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन फिर भी आप अगर ये प्रॉब्लम आ सकती है आपको अगर अपने रेफ्रिजरेटर में काम कर रहे हैं, या रेफ्रिजरेटर हो गया या आपका डीप फ्रीजर हो गया, जो भी रेफ्रिजरेशन वाली सिस्टम्स हैं उसमें ये ज़्यादा केसेस आते हैं। एक्सपांशन वाल्व चोक हो गए, जो अपना सिस्टम है वो ट्रिप हो जाता है, यानी कंप्रेसर है वो ट्रिप हो जाता है हाई टेम्परेचर की वजह से। तो फ्रेंड्स ये थे टोटल 11 पॉइंट्स। अगर आपके कुछ पॉइंट्स हैं तो नीचे कमेंट में लिखिए, हम नेक्स्ट वीडियो में आपके नाम के साथ आपका पॉइंट भी रीड आउट करेंगे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए good bye and have a nice day.